एमपी पुलिस में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, सारे प्रश्न हम इस वीडियो में देखेंगे। और आज हम वर्ष 2017 में 19 अगस्त को आयोजित दोनों पेपर के प्रश्न यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो अंत तक देखिएगा और समझिएगा कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आप पुलिस परीक्षा की तैयारी के लिए हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। गूगल प्ले स्टोर पर लिखें TezEducation और वहां आपको complete study material, notes, PDF, free test series सब कुछ उपलब्ध होने वाला है। सबसे पहला प्रश्न है कि पानी के शुद्धिकरण की कौन सी पद्धति है जो कि कीटाणुओं को नहीं मारती है। बड़ा ही आसान सा प्रश्न है, तो हमेशा याद रखना, छानना, पानी को छान कर आप क्या है भाई उसे शुद्ध नहीं कर सकते, पानी के कीटाणुओं को नहीं मार सकते। हाँ, डॉक्टर से सजेस्ट करते हैं जब हम लोग बीमार होते हैं कि भाई उबाल कर पानी पीजिएगा, अर्थात क्या पानी के कीटाणु उससे क्या है ख़त्म हो जाते हैं। और आसन विधि के द्वारा भी भाई पानी का शुद्धिकरण किया जा सकता है, कीटाणुओं को मारा जा सकता है और क्लोरीनीकरण के द्वारा भी जो है पानी को शुद्ध किया जा सकता है। प्रश्न इस तरह से भी बनता है कि निम्न में से आप किस विधि के द्वारा पानी को शुद्ध कर सकते हैं। कई दफ़ा पूछा गया है क्लोरीनीकरण, जिसका आंसर हुआ करता था, कई दफ़ा ये प्रश्न व्यापम के द्वारा पूछा गया है। तो हमेशा याद रखिएगा, प्रश्न पूछने का ढंग बदल सकता है लेकिन चीज़ें नहीं बदलती हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि वह सर्वाधिक सुविधापूर्ण दूरी जिस पर कोई व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है। अगर आप लोगों ने हमारे पूरे वीडियो देखे होंगे तो हमने आपको जेल प्रहरी परीक्षा के लिए टॉप साइंस के वीडियो उपलब्ध कराए, उनमें पहला प्रश्न भी हम देख चुके हैं, दूसरा प्रश्न भी हम उसमें देख चुके हैं। तो पूरे के पूरे हमारे टॉप साइंस के वीडियो की सीरीज आप जरूर देख लें। तो वह सर्वाधिक सुविधायुक्त दूरी जिस पर कोई भी व्यक्ति सामान्य आंखों से पढ़ सकता है वो है भाई 25 सेंटीमीटर के विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाला अवायवीय श्वसन में शर्करा किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है। आपसे कितने प्रश्न बन रहे हैं, कितने प्रश्न नहीं बन रहे हैं, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा और वहाँ तैयारी कीजिएगा जो प्रश्न आपसे गलत हो रहे हैं, किस टॉपिक के प्रश्न थे, कैसे प्रश्न थे जो हमसे गलत हो रहे हैं। तो भाई इसका सही जवाब है एल्कोहल। ओके, किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है भाई एल्कोहल। तो हमेशा याद रखिएगा, फलों के रस में मिलाए जाने वाला खमीर में होने वाला जो अवायवीय शोषण में शर्करा रहता है वह कहाँ बदल जाता है भाई एल्कोहल में परिवर्तित हो जाता है। प्रश्न है कि चुंबक का वह महत्वपूर्ण गुण जिसका उपयोग नाविकों और यात्रियों के द्वारा प्राचीन काल से किया जाता रहा है वह गुण कौन सा है। तो भाई चुंबक का वह गुण है दिशा संबंधी गुण। कैसे? अरे भाई नावों में पहले क्या हुआ करता था, नावों में दिशा जानने के लिए चुंबकीय चुंबक का ही जो है सहारा लिया जाता था। ओके, तो क्या है भाई नाविकों यात्रियों के द्वारा दिशा संबंधी गुणों का पता लगाने के लिए चुंबक का सहारा लिया जाता था। अगला प्रश्न है दिवाली के दौरान पटाखे इमारत के बाहर जलाए जाते हैं, उनके जलने के थोड़ी देर बाद हमें ध्वनि सुनाई देती है, ऐसा क्यों होता है? एक प्रश्न हमने डिस्कस किया था टॉप साइंस की जो हमने वीडियो देखी थी कि मोहन या फिर कोई भी एक्स वाई जेड नाम था, कोई व्यक्ति दूर रावण जल रहा था रामलीला मैदान में, उसे देख रहा था, उसे रोशनी दिखाई पड़ने के दो सेकंड के बाद ध्वनि सुनाई पड़ी, तो इसका क्या कारण है? कुछ नहीं भाई, क्या कारण है? ध्वनि जो रहती है ना वो प्रकाश से धीमी गति से चलती है बस, और प्रकाश क्या है, तेजी से चला जाता है, इसीलिए प्रकाश पहले दिखाई पड़ेगा और ध्वनि बाद में सुनाई पड़ेगी। आसान सा प्रश्न है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा भाई कि हमारे कान क्या है, हमारे कानों में ध्वनि बाद में आई, प्रकाश जो है आंखों में पहले आ गए, तो प्रकाश जो है ध्वनि से तेज यात्रा करता है, इसलिए। अगला प्रश्न है, उसकी पहचान कीजिए जो कि पशुधन का भाग नहीं है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, देखिएगा शानदार शानदार प्रश्न पूछे गए हैं। तो भाई जो पशुधन का भाग नहीं है वह है मोर। ओके, देखिएगा बतख, मवेशी, मुर्गा, ये सभी पशुधन के अंतर्गत आते हैं, लेकिन जो मोर है ना वह एक पक्षी है। ओके, ये पशुधन के अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न है कि पशुओं में न पाए जाने वाले ऊतकों का नाम बताइएगा। तो भाई पशुओं में न पाया जाने वाला ऊतक है विभज्योतक ऊतक। विभज्योतक ऊतक भाई पशुओं में नहीं पाया जाता है, हमेशा याद रखना। आगे बढ़ते हैं, और हाँ एक और बात आपको बताऊं, विभज्योतक ऊतक जो है वो पादप ऊतकों में पाया जाता है। डिटेल में जब हम साइंस पढ़ेंगे तो किधर भाई टिश्यू टॉपिक में या ऊतक टॉपिक में ये चीज़ें हम पढ़ा चुके होंगे आपको। अगला प्रश्न है कि आरोही क्रम में आपको सभी इकाइयों का चयन करना है। ओके, तो आरोही क्रम में भाई इनका क्रम क्या है, सही आरोही क्रम। सबसे देखिए आरोही क्रम का अर्थ है बढ़ते क्रम में। ओके, बढ़ते क्रम में आपको लगाना है, तो सबसे छोटा पहले आएगा अर्थात सेकंड, उसके बाद मिनट, उसके बाद घंटा, उसके बाद दिन, उसके बाद महीना, उसके बाद वर्ष। तो विकल्प सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हैजा किसके कारण होता है बताइएगा। हैजा किसके कारण होता है भाई? बचपन से अगर आप लोगों ने कोई भी एग्जाम दिया होगा, कोई भी, तो ये प्रश्न भाई पूछा ही जाता है, हैजा किसके कारण होता है? तो भाई हैजा जीवाणु के कारण होता है। ओके, विकल्प डी इसका सही जवाब है। तो हमेशा याद रखिएगा, मैं एक वीडियो आपको उपलब्ध करा दूंगा, जीवाणुओं के द्वारा होने वाले पूरे रोग आप आसानी से कैसे याद रख सकते हैं। ओके, कवक के द्वारा होने वाले रोग आप कैसे याद रख सकते हैं, वायरस के द्वारा होने वाले रोगों को आप कैसे याद रख सकते हैं, अलग से आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है।
अभिक्रिया में ऊष्मा का क्या होता है? भाई अभिक्रिया में ऊष्मा क्या होती है? विकसित होती है। ओके, अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं सीधे सीधे कि ब्रॉयलर चिकन का भरण क्या है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, देखिएगा। तो ब्रॉयलर चिकन भरण जो है क्या है? विटामिन से भरपूर संपूरक के साथ पर्याप्त मात्रा में वसा एवं पर्याप्त कार्बोहाइड्रेटों से भरपूर प्रोटीन। ओके, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है, चार कक्षित हृदय वाले सरीसृप का नाम आपको बताना है। चार कक्षित हृदय वाले सरीसृप का, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही प्यारा। तो भाई मगरमच्छ, मगरमच्छ क्या है? चार कक्षित हृदय वाला सरीसृप है। प्रश्न है कि हृदय, धमनियां तथा सिराएं एक साथ कार्य करते हैं, यह संगठन के किस स्तर का उदाहरण है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है। तो भाई ये संगठन के अंग प्रणाली स्तर का उदाहरण है। किसका? अंग प्रणाली स्तर का उदाहरण है। अगला प्रश्न है कि एड्स के द्वारा संचारित नहीं हो सकता, बताइएगा क्या? तो मैं बिल्कुल हर प्रश्न आप समझिएगा और जब तक आपको प्रश्न समझना है वीडियो रोकिए फिर से उसे समझिएगा। तो एड्स भाई जो है वो गले लगाने के द्वारा संचारित नहीं हो सकता है। ओके, ये छुआछूत वाली बीमारी नहीं होती कि आपने गले लगा लिया और संचारित हो गया। ओके, तो गले लगाने के द्वारा जो है संचारित नहीं हो सकता है, बल्कि ये लैंगिक संपर्क के द्वारा, स्तन्य आहार के द्वारा और रक्तदान के द्वारा पॉसिबल है। ओके, अगला है कि सूक्ष्म जीव जो शर्करा के अल्कोहल में परिवर्तन में खमीर कर्मक की तरह कार्य करता है, तो वो है खमीर। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब है। देखिएगा, खमीर एक सूक्ष्म जीव होता है। खमीर कौन होता है? खमीर एक सूक्ष्म जीव होता है जो शर्करा के अल्कोहल में परिवर्तन में खमीर कर्मक की तरह कार्य करता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ओके देखिएगा, अब हम दूसरा पेपर देखने वाले हैं जो कि 19 अगस्त को ही 3 बजे आयोजित हुआ। अब तक हमने क्या देखा, 19 अगस्त को जो सुबह की पाली में पेपर हुआ था उसके प्रश्न हम देख चुके हैं। अब हम भाग दो में इसी वीडियो में क्या है, शाम की शिफ्ट का पेपर देखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि पीलिया होने की दशा में कौन सा अंग प्रभावित होता है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है। तो वही पीलिया होने की दशा में अंग प्रभावित होता है यकृत। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। हमेशा याद रखिएगा, पीलिया होने की दशा में यकृत अंग क्या है भाई, प्रभावित होता है। और इसमें क्या है, रक्त रस में पित्त रंजक नामक एक रंग होता है, जिससे आधिक्य से त्वचा और श्लेष्मिक कला में पीला रंग आ जाता है। इस दशा को कामला या फिर पीलिया कहा जाता है। ओके, क्या है पीलिया या फिर अगर दूसरा नाम आ जाए तो क्या, कामला। ओके, अगला प्रश्न है कि अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को कहा जाता है क्या? तो भाई अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को मल जल शोधन कहा जाता है। ओके, विकल्प डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि जब कोई व्यक्ति अत्यधिक खाता है तो उसका ऊतक वसा से भर जाता है। तो भाई जब कोई व्यक्ति अत्यधिक खाता है तो उसका वसीय ऊतक जो रहता है वह वसा से भर जाता है। किससे? वसीय ऊतक वसा से भर जाता है। प्रश्न है कि जब वायु में एल्कोहल दहन करता है तो ऊर्जा किस रूप में मुक्त होती है? तो भाई जब वायु में एल्कोहल दहन करता है तब ऊष्मा तथा प्रकाश के रूप में मुक्त होती है ऊर्जा। किस रूप में? ऊष्मा और प्रकाश के रूप में। अगला प्रश्न है कि रेगिस्तान के पौधों में जल हानि की दर किसकी उपस्थिति के कारण कम हो जाती है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है, हमेशा याद रखें रेगिस्तान के पौधों में जल हानि की दर आ, कम हो जाती है भाई क्यूटिकल के कारण। किसके कारण? क्यूटिकल की उपस्थिति के कारण ये जल हानि की दर कम हो जाती है। प्रश्न है कि नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र के रिएक्टर में ऊर्जा निम्न प्रक्रिया के माध्यम से उत्पन्न होती है। तो भाई इस प्रक्रिया में सॉरी नाभिकीय रिएक्टर में या फिर कहें इस रिएक्टर में जो है ऊर्जा किस प्रक्रिया के माध्यम से उत्पन्न होती है? तो भाई यहाँ पर नाभिकीय विखंडन होता है। क्या होता है? नाभिकीय विखंडन होता है। अगला प्रश्न है, एक किताब पढ़ते समय पुस्तक और आंख के बीच आवश्यक न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? तो भाई ये दूरी होनी चाहिए 25 सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है कि मॉसेस बायोफाइट होते हैं जो किससे पहचाने जाते हैं? तो मॉसेस बायोफाइट ब्रायोफाइट होते हैं जो पहचाने जाते हैं भाई प्रभावी गैमेटोफाइटिक प्रावस्था से। ओके, ये ब्रायोफाइट है। अगला प्रश्न है कि मधुमेह के लक्षण क्या होते हैं? तो मधुमेह का लक्षण होता है बारंबार पेशाब और असामान्य प्यास का लगना। ओके, अगर आपको बारंबार पेशाब आ रही है, सामान्य प्यास है, तो यहाँ पर क्या है भाई आपको मधुमेह के लक्षण हैं ये। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि एक पुष्प जिसमें नर और मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं, ये क्या कहलाता है? तो भाई ऐसा पुष्प जिसमें नर और मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं, यह उभयलिंगी पुष्प कहलाता है। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। ऐसे प्रश्न है पूरे के पूरे व्यापम के द्वारा पूछे गए हैं ये। ओके, तो हमने पूरे एक दिन के दोनों पेपर हमने आपको कवर करा दिए हैं। इसी तरह हम आपको कंप्लीट साइंस उपलब्ध कराने वाले हैं मध्य प्रदेश पुलिस के लिए। 19 अगस्त के दोनों पेपर हमने आपको कवर करा दिए हैं और आशा करता हूं कि सभी प्रश्न आपको याद हो गए होंगे, कभी भी आपसे भविष्य में गलत नहीं होने चाहिए।